तो आप सबका स्वागत है हमारे इस channel में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी theory के बारे में जो आपको बिल्कुल हैरान करके रख देगी। लेकिन उससे पहले अगर आपने इस channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो बात आती है आज से कई साल पहले,
कई सौ हजार नहीं, कई लाख साल पहले।
जब हमारी धरती पे जीवन बन रहा था, पनप रहा था, और उस समय कहा जाता है इस theory के अकॉर्डिंग कि उस समय mars पे भी जीवन था। लेकिन जैसे जैसे धरती पे जीवन बनता गया वैसे वैसे mars पे जीवन खत्म होता गया, क्योंकि mars पे रहने वाले लोग या alien कह सकते हैं हम उन्हें, उन्होंने इतनी ज़्यादा तरक्की कर ली थी कि उन्होंने mars के एनवायरनमेंट को बिल्कुल ख़त्म कर दिया। या हो सकता है उनके यहाँ भी कोई वॉर लगी हो, जैसे वर्ल्ड वॉर, जिसकी वजह से सब कुछ ख़त्म हो गया हो। लेकिन और एक समय ऐसा आया जब वहाँ पे जीवन बिल्कुल ख़त्म होने की कगार पर था, सिर्फ कुछ ही लोग बचे थे। तो हो सकता है उन लोगों ने कोई प्लान बनाया हो
तो हम किसी और प्लेनेट पे
जीवन की खोज करें, और तब उन्हें पता चला हो कि धरती पे जीवन पनप सकता है, और तब वो लोग धरती पे आए। और जब वो धरती पे आए तो वो समय था डायनासोर्स का काल। जैसे ही वो धरती पे लैंड हुए उन्हें पता चला कि हम डायनासोर्स के साथ नहीं रह सकते, तो इसलिए उन्होंने डायनासोर्स को ख़त्म कर दिया हो और उन्होंने वहाँ पर अपना जीवन दोबारा से शुरू किया हो। लेकिन यहाँ से एक और बात भी निकल के आती है। कई लोग कहते हैं कि हो सकता है कि जिस spaceship में वो आए हों वो spaceship धरती से टकरा गई हो और जिससे डायनासोर्स का अंत हो गया हो। हो सकता है कि हम मानते हैं कि एक एस्टेरॉयड धरती से टकराया था जिन्होंने जिसने धरती से डायनासोर्स को ख़त्म कर दिया था, लेकिन हो सकता है वो कोई एस्टेरॉयड ना हो, उन्हीं alien की कोई हो, ऐसा हो सकता है।
spaceship
या ऐसा भी हो सकता है वो धरती पे आए हों और उन्होंने खुद जानबूझकर सारे डायनासोर्स को ख़त्म कर दिया हो ताकि वो खुद सेफ रह सकें। लेकिन इससे कई सवाल भी पैदा होते हैं। पहला सवाल तो ये पैदा होता है कि जिस spaceship में वो आए वो अब है कहाँ, और दूसरा सवाल ये पैदा होता है अगर वो लोग वो लोग उस समय एक spaceship बना सकते हैं तो आज हम क्या कुछ कर सकते थे। अगर वो लोग इतने एडवांस थे कि उन्होंने spaceship बनाकर एक प्लेनेट से दूसरे प्लेनेट पे जाने का रास्ता खोज लिया था, तो हम लोग अब इतने पिछड़े हुए क्यों हैं?
तो फिर
क्योंकि अगर हम उन्हीं के कोई विकसित रूप होते तो आज हमारी टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा एडवांस लेवल पे होती, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। तो कई लोग इस theory में मानते हैं, कई लोग इस theory में नहीं मानते। लेकिन यह theory सिर्फ यही कहना चाहती है कि हम लोग उन्हीं aliens का एक विकसित रूप हैं। लेकिन जैसे कि कई बातें इस theory के अपोजिट हैं, वहीं कई बातें इस theory के हक में भी हैं। पहली बात तो ये है, हो सकता है कि वो हमारे प्लेनेट से टकराए हों अपने spaceship में और spaceship उनकी वहीं ख़त्म हो गई हो और उन्होंने अपना जीवन बिल्कुल शुरू से दोबारा शुरू किया हो, ये बात भी हो सकती है। और दूसरी बात ये कि हमें कई गुफाओं में यानी केव्स में ऐसी पेंटिंग्स मिली हैं जहाँ पे इंसानों को डायनासोर्स के साथ दिखाया गया है और कहा जाता है कि ये बहुत समय पुरानी पेंटिंग्स हैं और ये आदिवासी लोग बनाया करते थे। तो इसका मतलब ये होता है कि वो aliens धरती पे आए और कुछ समय जहाँ रहे डायनासोर्स के साथ, लेकिन बाद में उन्होंने डायनासोर्स को ख़त्म कर दिया। या हो सकता है कि, कि कोई एस्टेरॉयड गिरा हो लेकिन उससे डायनासोर्स तो मर गए, लेकिन कैसे ना कैसे इन aliens ने अपने आप को बचा लिया हो। और ये theory आगे ये दावा करती है कि हम लोग किसी बंदर का विकसित रूप नहीं है, हम ही इन्हीं aliens का कोई विकसित रूप है। लेकिन इसमें से एक और सवाल निकल के आता है, आज की history के हिसाब से जब पहला ह्यूमन आया था उस समय और वो समय जब डायनासोर्स का अंत हुआ था, इस समय के बीच में बहुत बड़ा गैप है। तो सवाल आता है कि इसके इस टाइम गैप में वो aliens क्या कर रहे थे।
जैसे कि आपको पता चल ही गया होगा कि इसके।
theory की कई बातें पक्ष में भी हैं और कई विपक्ष में भी हैं। हम लेकिन कुछ नहीं कह सकते, कुछ भी हो सकता है। लेकिन ये तो सिर्फ एक theory है, हम इसे सच नहीं मान सकते। पर हम इस बात को भी नकार नहीं सकते कि science सिर्फ theories पे बेस्ड ही है। कोई भी चीज़ पहले एक theory ही होती है, जब उस पर रिसर्च होती है तभी उसकी असली बात सामने आती है। तो आज की इस वीडियो के लिए बस इतना ही। आपके क्या विचार हैं इस theory से रिलेटेड, आप हमें नीचे कमेंट्स में बता सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।